नमस्कार दोस्तों, यह अगले सप्ताह के लिए मेरी ट्रेडिंग योजना होने जा रही है। हाँ, पिछले सप्ताह दो पाँच आठ शून्य शून्य पाँच चार शून्य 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 के नीचे मेरी योजना है कि मैंने इस सप्ताह दो हज़ार चार सौ पिचासी के उच्च स्तर पर जाने पर निफ्टी को कोल्ड फीड देखा है। इसलिए मुझे उम्मीद है कि यह जारी रहेगा कि यह जारी है कि यह जारी है 25,929 और 25,950 के स्तर के बीच सी फीड मिलेगा। इसलिए ये छोटा क्षेत्र अगले सप्ताह बहुत दिलचस्प होने वाला है और मुझे उम्मीद है कि हमें इन स्तरों से किसी तरह का पुलबैक मिलेगा। इसलिए मैं शायद बहुत अधिक उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। हम अंतराल को खोलेंगे और दो पाँच नौ दो नौ से नौ सौ पचास तक जाएंगे और फिर शायद दो दो पाँच छः पाँच शून्य। यह एक तीन सौ पॉइंट मूव है जो यहाँ से बुरा नहीं है। अगर यह एक अच्छा सकारात्मक मोमबत्तियां स्टिक बनाता है तो हम एक चाल देख सकते हैं जो संभावित रूप से सभी जा सकता है दो हज़ार छह सौ छियासी तक और फिर छब्बीस हज़ार दो सौ पिचासी तक का रास्ता, ताकि यह निफ्ट छब्बीस दो सौ पिचासी के लिए अगला लक्ष्य है और जहां मैं एक लंबे व्यापार की योजना बना रहा हूं। जब मुझे पच्चीस छह सौ पचास स्तरों पर स्थापित एक समर्थन मिल रहा है या वह पच्चीस पैंसठ भी हो सकता है, लेकिन यह वह पच्चीस पाँच सौ स्तर से नीचे नहीं टूटना चाहिए। अगर यह टूट जाता है तो मेरी सोच मेरी सोच है कि हम अपना दृष्टिकोण बदल देंगे, लेकिन हम अभी अपने दैनिक वीडियो में ध्यान रखेंगे। ये वह है जहां हम जोखिम मुक्त तरीके या कम से कम जोखिम भरे तरीके से प्रवेश कर सकते हैं और छब्बीस दो सौ पिचासी तक पहुंच सकते हैं। इसलिए अब हम बैंक निफ्टी को देखें, जो कि हम दिलचस्प चार्ट पैटर्न के नायक थे। इसे अब और अब कहा जाता है। टी तब पाँच हज़ार चार सौ अठारह है। अब यदि आप बैंक निफ्टी को देखते हैं तो यह आराम से पाँच हज़ार चार सौ अठारह और पाँच हज़ार चार सौ छियासठ का लक्ष्य हासिल कर लिया और पाँच हज़ार चार सौ छियासठ उच्च था और फाइव पाँच हज़ार चार सौ छियासठ उच्च था और इस सप्ताह हम उम्मीद कर सकते हैं चौवन छः सौ स्तर जो अब बैंक निफ्टी के लिए प्रमुख प्रतिरोध है और यहाँ से मुझे लगता है कि बहुत अच्छी पुल वापस पाँच सौ चौवालीस अड़तालीस या यहाँ तक कि तिरपन शून्य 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 पाँच तीन चार एक आठ या तिरपन हज़ार स्तरों पर हम अगले सप्ताह बैंक निफ्टी में देख सकते हैं। मुझे लगता है कि यह है अगले हफ्ते दो हज़ार अंकों की एक विशाल जंगली सवारी बैंक निफ्टी उह के लिए बहुत अस्थिर होगी जब तक कि यह अंदर के बार के एक मोड में नहीं रहेगा। लेकिन ऐसा लगता है कि बैंक निफ्टी की तरह अस्थिरता के लिए सेट है। इसलिए एक बहुत सावधान रहना चाहिए और इस अर्थ में भी बहुत अवसरवादी होना चाहिए कि वह मैं दोनों पक्षों को खेलने की कोशिश करूंगा। इसलिए एम से चिपके नहीं तो चौवन हज़ार छः सौ बैंक निफ्टी में मेरा शॉर्टिंग पॉइंट है। मैं यहाँ एक नकारात्मक मोमबत्ती की तलाश करूंगा और मैं तिरपन चार सौ अठारह और तिरपन हज़ार के लिए यूएच होल्ड करने की कोशिश करूंगा। तिरपन चार सौ अठारह और तिरपन हज़ार और इसलिए अन्य संभावनाएं कि बैंक निफ्टी इस पथ को भी ले सकते हैं। इसलिए ये जी नीचे खुलता है या पहले ये तिरपन चार सौ अठारह को सही करता है और फिर अगर यह यहाँ एक सकारात्मक कैंडलस्टिक बनाता है तो मैं दो सौ चौवन एक सौ पैंसठ तक लंबे समय तक व्यापार करने के लिए ठीक हूँ और वहाँ से चौवन छः सौ स्तरों तक। इसलिए यह एक संभावना भी हो सकती है कि यह कहाँ खुलता है और यह किस तरफ सेट हो जाता है। मैं अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी विवरण को अपनाऊंगा। बेशक मैं दैनिक आधार पर और लाइव स्क्रीन में भी दूंगा। वह इन साप्ताहिक वीडियो का उपयोग आप सभी द्वारा किया जा रहा है जो इस वीडियो को अपनी खुद की ट्रेडिंग प्लान बनाने के लिए देख रहे हैं और आप इस लाभकारी को पा रहे हैं। यदि कृपया तो वीडियो पसंद करना न भूलें या यदि आपको ये पसंद नहीं है कृपया उह हम वीडियो में अपनी टिप्पणियों को साझा करें और मैं आप सभी को अगले सप्ताह एक शानदार सप्ताह की कामना करता हूं। यह एक ओह एक्सपायर सप्ताह है, इसलिए चलो बहुत सावधान रहें और पहले हमारे पैसे की रक्षा करें और फिर यदि संभव हो तो हम शुक्रवार को जैसे बड़े लाभ कमाएंगे। तो एक शानदार ट्रेडिंग सप्ताह है और मैं आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं।